नवस्कार बोल के लब आजाद है तेरे मैं अभिसार शर्मा कारक्रम शुरू करने से पहले आप सबसे एक बार फिर मेरी अपेल कि मेरे इस कारक्रम को कम से कम अपने पाँच दोस्तों के साथ साजा करें फॉर्वर्ड करें वाट्साप और एसेमस की जरीए ताकि आप और हम मिलके गोदी मीडिया के जूटे प्रोपगांडा को धराशाई कर सकें जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज भुलंद करनी पड़ती है बोल के लब आजाद है तेरे दियूस क्लिक पर मेरे साथ बोल के लब आजाद है तेरे दियूस क्लिक पोल सबाँ अब तक तेरी है दियूस क्लिक पर मेरे सामने लेकर आएं उस पर गौर कीजेगा आखिर क्या वज़ा है कि जब भारती जाता पार्टी की नेताओं की बात हो उनके चाटुकारों की बात हो उनके समर्थकों की बात हो वो लोग हमारे देश के बारे में, हमारे देश की सेना के बारे में चाहे जितना भी अनाप्षणा बगदे मीडिया उस पर कभी डिबेट नहीं करता उस पर कभी भी F.I.R. दरज नहीं होती है और मैं क्यूं कह रहा हूँ इस पर गऊर कीजेगा आपके स्क्रीन्स पर ये हैं कंगना रनावत जो की बॉलिवूड आक्ट्रिस हैं मगर आजकल जो इनकी पहचान ये है कि ये भारती जनता पार्टी की कटर समर्थक है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी भक्त है जिसमें कोई गलत बात नहीं है मगर बुद्दा वो नहीं है उन्होंने क्या कहा मैं आपके स्क्रीन्स पर दिखाना चाहता हूँ वो इस ट्वीट के जरीए कह रही है कि जिस तरह से मुझे शिवसेना किसांसत संजेराउत ने धमकी दी है कि अगर तुमें मुंबई पसंद नहीं है या मुंबई पुलीस पसंद नहीं है तु वापिस चले जाओ मुंबई से चली जाओ इससे ये लग रहा है जिस तरह से मुझे धमकी दी जा रही कि मुंबई पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर जैसा बन गया है या कम से कम मुझे ऐसा आभास हो रहा है कंगना रनावत ने पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर के साथ मुंबई की तुलना कर डाली यह अपने आप में अप्रत्याशित है कल न कीजिये यही बात आमिर खान ने कही होती शारुख खान ने कही होती नसीर الدिन शाह साब ने कही होती तो क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मीडिया में इस पर 24 घंटे डिबेट्स होता उन्हें देशद्रोही बता दिया जाता जैसे पहले भी किया जा चुका है और कई जगा पे F.I.R. दर्ज हो जाते हैं मगर कंगना रनावत के सामने किसी भी न्यूस चैनल ने किसी ने एक शब तक नहीं कहा और मैं आपको बताता हूँ ये क्यूं चिंता जनक है आपको गोर करना पड़ेगा भारत के मानशित्र पर और भारत की मांचित्र पर अगर आप गोर करें तो पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर को भी भारत के कश्मीर का हिसा बताया गया है क्योंकि हमने संसद के अंदर ये प्रंड लिया था कि पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर उसे भी हम भारत में शामिल करेंगे मगर दिक्कत क्या मैं आपको बताता हूँ आपकी स्क्रीन्स पर ये जानकारी जिसके मुताबिक पाकिस्तान के कबजेवाली कश्मीर में इस वक्त 55 आतंकवादी शिविर है जिन में एक अनुमान के मुताबिक कम से कम 5000 आतंकवादी जो हैं वो ट्रेनिंग ले रहे हैं इन्ही आतंकवादीों को भेजा जाता है भारत के अंदर टेरर अटैक्स करने कंगना रनावत ने इस पाकिस्तान ओक्यूपाइड कश्मीर के साथ मुंबई की तुलना कर डाली है इस पाकिस्तान ओक्युपाइड कश्मीर के साथ हमारे मुंबई पूलीस की तुलना कर डाली है और जब कंगना रनावत को ये याद दिलाया गया कि कल्पना कीजिए कंगना अगर यही बात आमिर खान ने कही होती तब आप क्या करती ही तो इसके जवाब में कंगना ने कहा आपकी स्क्रीन्स पर कंगना ने कहा कि जब आमिर खान और उनकी पतनी ने असहिश्णता पर इंटॉलरेंस पर अपनी बात रखी थी उसवक किसी की हत्या नहीं हुई थी उसवक किसी ने film इंडस्ट्री के अंदर ड्रग काटेल को एक्स्पोज नहीं किया था उन्होंनी ये तक भी कहा कि उसवक किसी ने भी किसी को देश छोड़ने के लिए नहीं कहा था गंगना नावत आप कितनी भोली हैं या कितनी मासूम हैं मैं नहीं कह सकता मकार शब्द का मैं इस्तमाल नहीं करूँगा क्योंकि अच्छा नहीं लगता मगर मैं आपको बता दूँ कि जब आमिर खान ने इंडियन एक्स्प्रेस के रामनाद गोईंका अवाद्स के समाहरों में वो बात कही थी जिसको लेकर उन्हें लगातार निशाना भारती जहादा पार्टी ने लगाया था तो मैं क्यूं उन्हें वो बात कही थी मैं आपको बतलाना चाहता हूँ इन शेहरों पर गोर कीजिए अखलाक पहलू खान जुनैद इन तमाम लोगों को बिलकुल तालिबानी अंदाज में जैसे अफगानिस्तान में तालिबान मौत की सजा सुनाता था लोगों को उसी तरह से इन लोगों को मौत की घाट उतारा गया था जी हाँ ना सिर्फ इन्हें मौत के घाट उतार दिया गया था बलकी इन्हें इनसाफ आज तक नहीं मिलाए और इनकी हत्या करने वाले खुले जुट गए चली ये तीन मुसल्मान थे इस शक्स पर गोर कीजिए इंस्पेक्टर सुबोत कुमार सिंग इन्सपेक्टर सुबोत कुमार सिंग की हत्या हो जाती है भीड हत्या कर देती है और इनमें से जो एक हत्या का आरोपी था उसे भारती जनता पार्टी नर्सिस सम्मानित करती है बलकी उसे पार्टी में भी शामिल कर देती है और उसके बाद जब बवाल होता है तब वो सिनहा को देख रहे हैं जयन सिनहा यहाँ पर मौब लिंचिंग के जो गुनागार हैं आरोपी भी नहीं गुनागार हैं उन्हें सम्मानित कर रहे हैं अब इस तस्वीर पर गौर कीजिए योगी जी की 2019 की लोकसभा चुनाव से पहले राली है और यहाँ पर सबसे आगे वाली पंक्ती में अखलाक के हत्या के आरोपी बैठे हुए हैं जी हां कंगनार नावत जब आप यह कहते हैं न कि आमिर खान ने अगर इंटॉलरेंस की बात की तो उससे पहले किसकी हत्या हुई थी हत्या तो ढेरों हुई थी मगर सबसे ज़्यादा चिंता जनक बात कि जिस पार पार्टी के नेता हत्यारों को सम्मानित करते हैं उसी पार्टी के नेता इस तरह से उन्हें कंधे पे चड़ा की गूमते हैं दिक्कत यह है इसलिए आप में और आमिर खान में ये बड़ा फर्क है और कंगना रनावत ने उस वीट में ये भी कहा था कि इससे पहले किस व्य कर चीजों पर गौर नहीं करते हैं 2014 सत्ता में आए ही थी भारती जाता पार्टी और इस शक्स गिरराज सिंग ने ये कह दिया था कि जो लोग प्रदामंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध करेंगे वो पाकिस्तान चले जाए यही नहीं पिछली बार 2015 में जब बिहार के चु कुमार की हुई तो पाकिस्तान में पटाके पूटेंगे जी हाँ पाकिस्तान में पटाके पूटेंगे इतनी बड़ी बात कही थी और आपने कंगना रनावत बहुत ही सुविधावादी तरीके से इन बयानों को नजर अंदास कर दिया जी हाँ मुझे आपकी मासूमियत प तरह साता है और आज जो आप मुंबई पुलीस को गाली दे रही है ना मैं आपको याद दिला दू कि कुछी माइनों पहले की बात है आपने मुंबई पुलीस की मंच से तारीफ की थी और ये जो मैं वीडियो आपको दिखा रहा हूं ये आप ही के ट्विटर हैंडल पर हैं उस वक्त कंगनार अनावज जब देवेंदर फढ़नवी स्वुक्यमंत्री थे मुंबई पुलीस की किस तरह से तारीफ कर रही थी सुनिए मैं आपको एक बात बता दू मैं आपको एक बात बता दूँ मैं दिल्ली में भी रहा हूं नॉइडा में भी रहा हूं मुंबई में भी जाता रहता हूं बीच बीच में मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ जब मुंबई पुलीस की आलोशना कंगना रनावत ने की थी और जिसके जवाब में संजय राउत ने कहा था कि अगर आपको मुंबई पुलीस पसंद नहीं है तो मुंबई छोड़ के चले आई है मेरे हिसाब से गलत है और मैं आपको बताता करने के लिए सिर्व इसलिए कि आप भारती जानता पार्टी के समर्थक हैं इसका मतलब ये नहीं कि आप दिल्ली पुलीस की आलोशना नहीं करेंगे या उत्तरपदेश पुलीस की आलोशना नहीं करेंगे उसी तरह से कंगना को आजादी है मुंबई पुलीस की आलोशना क कर रहे होते हैं और दिल्ली पुलीस हाथ पे हाथ धरे बैठी होती है या फिर जामिया के अंदर खुद सीसी टीवी कैमरे तोड़ रही होती है दिल्ली पुलीस चात्रों को तोड़ने के अलावा हमें इस तरह की पुलीस की हरकतों की आलोशना करने का हक है और बात यहां नही दिली लड़की रात को बारह बजे घर लोट सकती है। रात को तीन बजे घर लोट सकती है। उसे अपनी जान को लेकर अपनी इज़त को लेकर कोई खत्रा नहीं लगता। मेरी धेरों फ्रेंज हैं जो मुंबई में रहती हैं जो मुंबई में रहा करती थी अब वो नॉइडा में हैं अब वो दिल्ली में और वो मुझे दोनों शहरों का फर्क बताती हैं ये खासियत है मुंबई की और इसका श्रे दिया जाना चाहिए मुंबई पुलीस को कंगना रनावत अगर आज की तारीक में आप मुंबई पूलीस की आलोशना कर रही है तो उसके पीछे सिर्फ सियासत है और कुछ नहीं और मैं आपको एक्सपोज कर चुका हूँ आपको मैं expose कर चुका हूँ आपके दोहरे माबदंड को लेकर जो आपने मुंबई पूलीस के बारे में कहा था आपको मैं expose कर चुका हूँ जब आपने कहा था कि जब आमिर खान ने intolerance की बात की थी तब किसकी हत्या हुई थी जी हां शेहरों में बयार थी हत्याओं की गाए के नाम पर mob linchen के नाम पर और यहीं नहीं मौब linches को हत्यारों को सम्मानेत कर रहे थे वो party के नेता जिसकी आप पिठटू है जिसके लिए आप लगातार मंच पर खड़ी हो जाती हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो दोहरे मापदंड है ये मुझे क्यों खटकता है मैं आपको पताता हूँ आपकी स्क्रीन्स पर नसीर उदिन शाह साब है नसीर साब ने सिर्वितना कहा था कि जब बुलंड शहर में इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंग सुरक्षित नहीं है तो मेरे बच्चे कैसे सुरक्षित होंगे और मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि जब ये घटना होई थी तब उनकी आलोचना बाबा रामदेव ने की थी अनुपम खेर ने की थी अनुपम खेर ने ये तक कह दिया था कि भाई कितनी आजादी चाहिए आप सिना को भी गाली दे सकते हैं सब को गाली दे सकते हैं और ये वही अनुपम खेर हैं इनकी फिल्म आई थी The Accidental Prime Minister रही है आप बड़ी तादाद में जाकर ये फिल्म देखिए तब इनकी देशभक्ति कहां जाती है मैं सपश्च कर दूँ अगर आप पाकिस्तान के अंदर अपनी फिल्म का अपने बुक का अपने सीरिल का प्रचार कर रहे हैं तो इसमें देशद्रोह नहीं है मगर मैं सिर्फ भारती जनता पार्टी के चाटुकारों की भाषा का इस्तमाल कर रहा हूँ यापर अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो अक्षे कुमार ये जो अनुपम खेर नसीर अदिन शाह पे उंगली उठाते हैं आमिर खान पे उंगली उठाते हैं वो कितने गलत हैं और उनके किस कदर दोहरे माबदंडे यही मुद्दा मैंने बोल के लब आजाद हैं तेरे में आ अब अरका के रहे हैं एक कुम आखिमार ये कह रहे हैं कि जब मैं रिटायर हो जाओंगा तो अपने सारे धन के साथ टोरांटो में सेटल हो जाओंगा मित्रों कल्पना कीजिये यही बात आमिर खान या शारु खान ने कही होती तो हम उनसे क्या कहते? कि बेटा, खाते भारत की हो और गाते टोरांटो की हो तो जब अक्षे कुमार या ये लोग हमें देशभक्ती का संदेश देना तो कम से कम आप उनकी इस बया को जरूर याद कर लें अब हम रुक करते हैं उस शक्स की तरफ जिन्होंने बाकाइदा नसीर सहाब को कहा है कि तुम्हें और कितनी आजादी चाहिए अब वेंजडे में ये दोनों एक साथ थे यानि कि अनुपमखेर और नसीर सहाब और अनुपमखेर ये कहते हैं कि सहाब इस देश में आप सेना प्रमुक को गाली दे सकते हैं आप सेना पर पत्थर मार सकते हैं तुम्हें और कितनी आजादी चाहिए तो आज मैं आपके सामने एक फैक्ट रखने वाला हूँ क्या आप जानते हैं कि इन्हें पुने स्थित Film Television Institute of India का ध्यक्ष बनाया गया था और ये वहाँ पर बारा महीने भी नहीं रहे 1974 के बाद सबसे कम इस पद पर रहने वाले अनुपम खेर है मगर क्या आप जानते हैं इसकी वज़ा क्या है इसकी वज़ा ये है कि अनुपम खेर साहब ने का कि अमरीका में मेरे कुछ acting assignments हैं लिहाजा मैं वहाँ पर रुक नहीं सकता इसलिए मुझे अमरीका जाना है अब सोचिए यही तरक अगर नसीर उद्दीन शाहा ने दिया होता कि मेरे अमरीका में assignments हैं लिहाजा मैं FTII छोड़ के जा रहा हूँ तो उने क्या क्या नहीं कहा जाता है मगर क्या इनको कुछ कहा जाता है नहीं कहा जाता है कंगनार अनावद क्या आप जानती हैं आप में और आमिर खान में फर्क क्या है जब आमिर खान ने अपनी पतनी की चिंता केरंड राओ जो कि एक हिंदू है उनकी चिंता को जाहिर किया था एक सारवजनिक मंच पर तो उसके बाद भारती जनता पार्टी ने इसकदर उन्हें टार्गेट किया था कि स्नाप डील के साथ उनका करार तूड़ गया था और स्वरगी रक्षा मंत्री मनोहर पारिकर ने बाकाइदा एक स्पीच में कहा था कि किस तरह से हमने आमिर खान के करार को स्नाप डील के साथ तुड़वा दिया था भारती जाथा पार्टी का IT सेल लकातार लगाओ था स्नाप डील को टार्गेट करने में और उस वक्त आमिर खान ने जो चिंता जाहिर की थी उन घटनाओं को लेकर की थी जिन घटनाओं से दुनिया भर में भारत की बदनामी हो रही थी आमिर खान ने सिर्फ इतना कहा था इसलिए जब आप ये तमाम बाते करती है ना तो आपकी बात कतई हजम नहीं होती है अब इस बयान पर गौर कीजे यहाँ पर उत्तर पदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने आमिर खान के बारे में कहा था कि आमिर खान देश शोड़ कर चले जाएं उनके जाने के बाद देश की आबादी कम हो जाएगी ये सांसद रह चुके हैं मौझूदा मुख्यमंत्री हैं मगर इस देश में एक व्यक्ती को संबोधित करने की जो गर्मा होती है न उससे कोसों दूर हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी आदितना ची ये फर्ख है इस तरह से टार्गेट किया जाता है आमिर खान को नसीर अदिन शाह को लिहाजा इस तरह की रुदाली आप कता ही न करें कि आपके साथ बुरा रहा है एक तो मैं समझ नहीं पाता हूँ इस बॉलिवोड रुदाली गैंग को सत्ता आपकी है आप चाहिए जो मर्जी करें मगर फिर भी आपका 24 घंटे रुदाली चलती रहती है क्यों क्या यह बतलाने का आप प्रयास करेंगे दोस्तों बहुत दुख होता है इस वक्त देश एक आर्थिक जुवारभाटा से गुजर रहा है हम लोग एक आर्थिक जुवाला मुखी में दफ्न होते जा रहे हैं मगर इसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं है जीडीबी रसातल में चली गई है तेश में नौकरिया नके बराबर है लोगों की जहां नौकरिया लगी हुई है उनकी सालरीज कट रही है उनके बच्चे हैं मगर इसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा है उल्टा या तो सुशान सिंग राशपूत पर जूटी, जहरीली और घटिया खबरें चलाए जाती है या पिर इस तरह से लोगों को मुद्दों से हटाया जाता है या फिर टाइम्स नाउ की खबर देखिए ये इनकी हर साल इस तरह की खबर आ जाती है और इस खबर के मताबिक प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की जान को खत्रा है मैं जानना चाहता हूँ कि अगर आपकी खबर वाकई सची है और गंभीर है तो टाइम्स ओफ इंडिया अखबार में ये खबर क्यों नहीं आई अगर ये खबर इतनी बड़ी है और हर बार इस तरह की खबरों के साथ ये लोग आजाते हैं आज से कुछ महिनों पहले बिलकुल यही खबर के साथ ये लोग आए थे और मैं जानना चाहता हूँ कि अगर ये बड़ी खबर है तो हर अखबार या हर नियूस चैनल पे क्यों नहीं चल रही है यानि कि जब भी मैं देखता हूँ कि किसी ना किसी संकट में ये सरकार है या ये पुलिटिकल पार्टी है तो इनके जो पिछलगू नियूस चैनल है इस तरह की ख़बरों के साथ आ जाते हैं कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की जान को खत्रा है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी हमारे प्रधान मंतरी हैं उनकी सुरकषा को लेके हम सबकी चिंताए हैं हम सब को चिंतित होना चाहिए अगर ऐसा कोई खत्रा मौजود है मेरे हर बार ये ङूश चैनल चाहें चाहिए जिसका कोई जमीन नहीं जिसके कोई आधार नहीं जिस पर हर बार में देखता हूं जैसे ही सरकार किसी ना किसी दबाव में होता है ये खबर जो है अवतरित हो जाती है मैं आपसे हाथ जोड़ का प्रार्थना कर रहा हूँ कि इस रुदाली गैंग से बचिये क्योंकि ये लोग अपने स्वार्थ के लिए ना सिर्फ शहरों को टार्गेट करें हमारे सम्मानित शहरों को टार्गेट करें अगर मैं इनीकी शब्दों में बात करूँ महराश किसकी जन्म भूमी है किसकी कर्म भूमी रहे शिवाजी महराज की और मुंबई उसका दिल है मुंबई उसकी राध्धानी है अगर किसी ऐसे अभिनेता ने जो कि भारती जनाता पार्टी का समर्थक ना होता अगर उसने मुंबई की तुलना पाकिस्तान occupied कश्मीर से करदी होती तो यहाँ पर तो शिवाजी के अस्मिता का सवाल पैदा हो जाता मगर पूरे इस अतरह से सन्नाटा पसरा हुआ है तो अगली बार देश की अस्मिता की बात मत करना तुम्हारे बयान खोकले हैं, तुम जूटे हो और चाहे महराज शिवाजी या देश के बारे में जो तुम चिंता जाहिर करते हो ना, उसकी कोई जमीन नहीं है, सिर्फ इस से जुड़ा हुआ है तुम्हारा राजनीत एक्सवार्थ और उसके अलावा कुछ नहीं खेर, बोल के लब आज़ाज हैं तेरे में बस तता ही अभिसार शर्मा को दीजिए अजासत नमस्कार